Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि घर पर एक rooting hormone कैसे बनाएं। बाज़ार में कई rooting hormone मिलते हैं, लेकिन वो क्या, वो केमिकल बेस्ड होते हैं, तो कभी-कभी वो प्लांट को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो मैं कुछ ऐसे दो या तीन इंग्रेडिएंट से आपको घर पे ही rooting hormone बनाना सिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको हनी लेना है। मैं अभी ये पतंजलि का हनी ले रहा हूँ। ये आपको वन स्पून लेना है। आप, आपको ये कोई भी प्रोसेस्ड या अनप्रोसेस्ड हनी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो और दूसरी चीज़ मैं ले रहा हूँ वो है ये दालचीनी। इसको आपको इन दोनों को मिलाकर आप rooting hormone बना सकते हैं। आपको दोनों इक्वल रेशियो में लेना है। मैं वन स्पून हनी लूँगा और वन स्पून सिनामन पाउडर लूँगा। ये अभी नॉर्मल अपने स्टेट में, लेकिन मैं इसे पाउडर स्टेट में कन्वर्ट कर दूंगा। आप इसे मिक्सर में मिक्स मिक्सर में ग्राइंड कर सकते हैं या फिर ऐसे कूट सकते हैं इसे। बस आपको इसका पाउडर चाहिए। तो सबसे पहले आपको वन स्पून हनी लेना है। तो मैंने वन स्पून हनी लिया हनी लिया है और बाकी मैं हमें जो दो सिनेमन पाउडर और हनी लेना है वो इक्वल रेशियो में लेना है। अगर आप हनी वन स्पून ले रहे हैं तो सिनेमन पाउडर भी वन स्पून ही ले, दालचीनी का पाउडर जो होता है वो भी वन स्पून ही ले, ज़्यादा कम ना करें। तो ये rooting hormone हम कोई भी कटिंग्स को ग्रो करने में यूज़ कर सकते हैं। आपको कटिंग के जो सॉइल में डिप करना है उस एंड पर आपको इसे लगा लेना है और बस डिप कर देना है। इससे क्या होगा कि rooting hormone से रूट्स डेवलप होने में उन्हें ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो अभी मैंने दालचीनी को पीस लिया है और इसका पाउडर बना दिया है। पाउडर फॉर्म में ये हो चुका है अभी काफ़ी हद तक, और अब मैं इसे इसमें डाल दूँगा। ये भी मैंने वन स्पून ही पाउडर लिया है। अब आपको क्या करना है, नॉर्मली दोनों को मिक्स कर देना है बस। अब हनी और सिनेमन पाउडर, दालचीनी पाउडर को दोनों को आपको ऐसे मिक्स कर देना है। अगर आपको बनान ये पेस्ट बनाने पर ऐसा लगे कि ये काफ़ी थिक है तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा हनी ऐड कर सकते हैं। और अब आपको क्या करना है कि जो आप कटिंग ग्रो करना चाहते हैं उसके एक एंड पर जो एंड आपको सॉइल में डिप करना है उसको पहले इसमें डिप करें, उस पर अच्छे से ये लगा दे और उसके बाद वो आप उसमें सॉइल में डिप कर सकते हैं। तो इससे वो काफ़ी जल्दी रूट्स डेवलप करेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आप कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching, bye.